आज हम पढ़िएंगे सभी कंड्रेक्टर सभी कंड्रेटर रे माटेर्यल होते हैं जिसकी चालंक था कंड्रेक्टर और इंसिलेटर के बीच में होता है उसे हम सभी कंड्रेक्टर एक इसके प्रेज़ांपल होते हैं सिलिकॉन, जर्मेनियम, आर्सेनिक, गैरिया, एक्सेक्टरा अब इसके एनर्जी, एनर्जी बैंड डाइग्राम ऑफ सेमिकंड़ेटर यह सिलिकॉन के लिए है इन दोनों का यह वैलेंस बैंड है यह करनेक्शन बैंड है इन दोनों के बीच में जो इसल एक से मिकंड़ेटर कहते हैं अब सेमिकंड़ेटर प्रपरडीजर सेमिकंड़ेटर सेमिकंड़ेटर बहुत है इसमें पॉफ हम्हतल चूप होता है अब सरी कि Semiconductor में NTCR यानि Negative Temperature Coefficient of Resistance शो करता है इसका मतलब यह होता है कि अगर Semiconductor का Temperature को अगर हम बढ़ाते हैं तो उसकी EC मतलब Efficiency of Conductivity भी बढ़ती है और Resistivity कम होती है इसी प्रकार अगर किसी Semiconductor या किसी Material का Temperature को हम लोग अगर कम करते हैं इसकी EC यानि कि Efficiency of Conductivity लोगी और Resistivity हाई हो जाती है इस प्रकार Semiconductor क्या करता है NTCR यानि Negative Temperature Coefficient of Resistance शो करता है और लास्ट पोपर्टी Semiconductor में हम Extra Material कर डूपिंग करके हम Electric Component जैसे कि Diode, Registr, Amplifier, etc आधी बना सकते हैं अब इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे Type of Semiconductor तो Type of Semiconductor में इसके दो टाइप्स होते हैं एक Intrinsic Semiconductor और एक दूसरा होता है Extrinsic Semiconductor ठीक अब Extrinsic Semiconductor के अंदर में होता है N-type Extrinsic Semiconductor और Second होता है T-type Intrinsic Semiconductor अब देखो यहाँ पर Intrinsic Semiconductor को Pure Form of हम लोग Pure Form बोलते हैं इसमें किसी प्रकार की कोई डोपिंग ही नहीं किया जाता है इसलिए इसको Pure Form of Semiconductor बोलते हैं अब Second Number Extrinsic Semiconductor के दो टाइप होते हैं N-type Semiconductor को हम लोग Pentavalent Impurity Pentavalent Impurity जैसे की Phosphorus, Arsenic, Antimini, etc. इसमें हम लोग Add करते हैं N-type Semiconductor को हम लोग Donor Type Semiconductor भी कहते हैं क्योंकि यह देता है Electron देने का काम करता है इसलिए हम लोग इसको क्या बहते हैं Donor Type Semiconductor और Petal Semiconductor में हम लोग Trivalent Impurity Add करते हैं जैसे की Gallium, Boron, Indium, Aluminium इसे Acceptor Semiconductor भी कहते हैं क्योंकि यह दूसरे से Electron Accept करता है इसलिए हम लोग इसको क्या कहते हैं Acceptor Semiconductor Intrinsic Semiconductor क्या होता है Intrinsic Semiconductor वह होता है बीना Impurity के अपने Internal Property के कारण में Semiconductor की तरह बेहव करता है इसलिए इसको हम लोग Pure Form of Semiconductor कहते हैं Example, Germanium और Silicon इसकी Conductivity कम होती है इसकी Conductivity Extrinsic Semiconductor की तुलना में कम होती है अब Extrinsic Semiconductor में Pure Form of Semiconductor में जब हम लोग Trivalent और Pentavalent Impurity को Add करते हैं तब उसे हम क्या बोलते हैं Extrinsic Semiconductor अब Pure Semiconductor की Conductivity कम होती है जिसको Conductivity बढ़ाने के लिए हम लोग इसमें क्या करते है Trivalent और Pentavalent Impurity को क्या करते हैं एड करते हैं इस वीडियो से relative कोई भी कोशेन या कोई डाउट होंगे तो आप इसमें कमेंट कर सकते हैं Thank you